फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं tata motors की। tata motors का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है और बहुत ही शानदार रिजल्ट आया है। इसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है और साथ में अब tata motors को लेकर बहुत ही ज़बरदस्त धमाकेदार दो न्यूज़ निकल कर आई है और इन न्यूज़ का क्या असर पड़ने वाला है आने वाले समय में स्टॉक के ऊपर, क्या यहाँ से बड़ी तेज़ी बनने वाली है, क्योंकि ऑलरेडी रिजल्ट भी बहुत शानदार आ चुका है। रिजल्ट के अंदर बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिविटी है और इसकी वजह से तेज़ी बननी लाजमी है। साथ में जो न्यूज़ है वो भी बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव है और इसका इफेक्ट डेफिनेटली आगे बढ़ सकता है। तो सारा का सारा जो मामला है उसके बाद में क्या आगे तेज़ी की कितनी संभावना बन रही है, तो क्या इस लेवल पे एंट्री की जा सकती है या फिर ज़्यादा प्रॉफिट मिल रहा है तो क्या प्रॉफिट बुक करके बाहर निकल जाना चाहिए, वो सारी की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बनाऊँ पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और मेरे चैनल Online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स सबसे पहले हम फ्राइडे के कारोबार की एक बार बात कर लेते हैं। फ्राइडे के दिन टाटा मोटर का स्टॉक 273 पर ओपन हुआ, हाई बनाई 278 की और फिर ये लो में चला गया 260 के और एंड में जो क्लोजिंग दी है वो है 262.35 की, करीब 1.67% डाउन पर क्लोजिंग थी। और उसके पीछे वजह आपको पता है, बाजार में बड़ी गिरावट हुई थी। सेंसेक्स के अंदर करीब साढ़े पाँच सौ पॉइंट की गिरावट थी। बड़ी गिरावट के बावजूद भी tata motors में बड़ी गिरावट नहीं हुई। उसके पीछे वजह यह है कि निचले भाव से इसमें खरीदारी बन रही है, लोग इसमें खरीदारी कर रहे हैं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा मजबूत स्टॉक है और इसको साबित कर दिया इसके रिजल्ट ने। रिजल्ट आ चुका है और इसकी हेडलाइन हम ज़रा देख लेते हैं। वैसे तो हमने रिजल्ट पूरा ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, लेकिन इसकी जो मेन मुख्य बात है उसको एक बार डिस्कस फिर कर लेते हैं। tata motors ने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में नेट प्रॉफिट 67.2% बढ़कर आ गया है। ये सबसे बड़ी चौंकाने वाली बात है। प्रॉफिट है वो हो गया है 2906 करोड़ का। और इसी दौरान कंपनी ने रिवेन्यू में भी बहुत शानदार बढ़ोतरी की है, करीब 5.5% बढ़ गया है रिवेन्यू और अब वो हो गया है 75,624 करोड़ का। बहुत ही शानदार अचीवमेंट किया है। और इनका जो ग्लोबल बिजनेस है जेएलआर का, उसकी सेल में भी ज़बरदस्त बढ़ोतरी हुई है। क्वार्टर टू से 13.1% की बढ़ोतरी हो चुकी है क्वार्टर थ्री के दौरान में। लेकिन कोरोना काल से पहले जो उसकी सिचुएशन थी उससे अभी 9% कम है। लेकिन ओवरऑल पूरा ग्लोबल बिजनेस देखेंगे जेएलआर का तो उसमें बढ़त हो चुकी है। और जो सेल के आंकड़े थे उसमें एक बात साफ निकल के आई है कि कोरोना काल से भी पहले के जो पोजीशन थी उससे 1% ज़्यादा सेल अब शुरू हो गया है tata motors का। तो आने वाले समय में जेएलआर का बिजनेस और भी ज़्यादा परफॉर्मेंस दिखाने वाला है। tata motors है जो हर कंट्रीज़ के अंदर कारोबार बहुत ही दमदार तरीके से अपना से बढ़ा रही है। चाइना के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिखा रही है टाटा का जेएलआर का बिजनेस। और इंडिया के अंदर रोज़ नई नई लॉन्चिंग हो रही है, बहुत ही शानदार। आज भी दो दमदार न्यूज़ है जिसको देखकर आपको पता चल जाएगा tata motors कितनी तेज़ी के साथ अपने कारोबार को बढ़ा रही है। और इससे हमें लग रहा है कि tata motors में इन्वेस्टमेंट बिल्कुल हमें कर लेना चाहिए और बिल्कुल मौका नहीं गंवाना चाहिए, क्योंकि करेक्शन ने हमें मौका दे दिया है, प्राइस नीचे आ चुकी है और ये एंट्री लेवल बहुत ही सही है, यहाँ से एंट्री करनी ही चाहिए। इसीलिए हम ज़रा न्यूज़ को हम डिस्कस करेंगे। आज जो न्यूज़ निकल कर आई है, tata motors ने भारत में अपनी नेक्सॉन इलेक्ट्रिक एसयूवी के लॉन्च के एक साल पूरे होने की घोषणा की है और कंपनी ने बताया कि इस पीरियड के दौरान कंपनी ने 3000 यूनिट को बेच दिया है। नेक्सॉन ईवी को 2020 में लॉन्च किया गया था और एक साल में ही 64% बाजार पर कब्जा कर लिया, यानी इलेक्ट्रिक व्हीकल के बाजार में 64% का कब्जा हो चुका है एक साल के अंदर ही टाटा की नेक्सॉन ईवी का। उसकी लॉन्चिंग के समय प्राइस रखी गई थी वो 13.99 लाख से लेकर 15.99 लाख की एक्स शोरूम प्राइस रखी गई थी। और नेक्सॉन ईवी की कंपटीशन M G Z S E V के साथ में थी, लेकिन उसकी प्राइस ज़्यादा होने के कारण वो कंपटीशन में नेक्सॉन के सामने टिक नहीं पाई और नेक्सॉन ने बहुत सारे बाजार पे कब्जा कर लिया क्योंकि उसके फीचर्स बहुत ही शानदार थे। और ये सबसे बड़ी बात है इसके, इसकी ये एक सिंगल चार्ज में ये करीब थ्री, थ्री हंड्रेड ट्वेल्व किलोमीटर का सफ़र तय कर लेती है। ये बहुत ही बड़ी इसके लिए एक प्लस पॉइंट है इसका कि एक चार्जिंग के अंदर ये बैटरी एक सिंगल चार्जिंग में 312 किलोमीटर का सफ़र तय कर लेती है, यानी एक बड़ी स्टेट से दूसरे स्टेट तक का ये सफ़र आराम से कर लेती है। और सबसे बड़ी बात, बैटरी की 8 ईयर की वारंटी भी है और फास्ट चार्जिंग से ये बैटरी फिर से 60 मिनट के अंदर यानी, यानी 1 आवर के अंदर ही 80% चार्ज हो जाती है। ये सबसे बड़ी बात है। यानी कहीं अगर आप 300 किलोमीटर का सफ़र करने के बाद अगर कहीं पे भी आप रुकते हो, किसी हाईवे पे, होटल पे भी रुक के अगर आप वहाँ पे लंच कर लेते हो तो उसी दौरान आपकी बैटरी पूरी वापस चार्ज हो जाएगी और फिर से आप 300 किलोमीटर के सफ़र के लिए तैयार हो जाओगे। ये इसकी खासियत है और इसी वजह से इसको हिट बनाया। और अब चलेंगे हम इसकी दूसरी न्यूज़ की तरफ। tata motors ने सैटरडे को जानकारी दी है कि उसने एंट्री लेवल हैचबैक टियागो की लिमिटेड एडिशन को लॉन्च कर दिया है। दिल्ली में एक शोरूम प्राइस 5.79 लाख रखी गई है। tata motors ने एक बयान में कहा है कि यह लॉन्चिंग मॉडल अपडेटेड वर्जन के प्रवेश की पहली सालगिरह के सिंबल के तौर पर रखा गया है। इस नए लिमिटेड वेरिएंट में कई एक्स्ट्रा फीचर जोड़े गए हैं। इसमें ब्लैक एलॉय व्हील्स, सेंसर के साथ में reverse parking display, voice command जैसे काफ़ी फीचर्स ऐड किए गए हैं। और tata motors पैसेंजर व्हीकल के बिजनेस के मार्केटिंग हेड विवेक श्रीवास्तव का कहना है 2016 में लॉन्चिंग के बाद से ही टियागो अपने सेगमेंट में बहुत ही सफल रही है। इसके बी एस सिक्स वर्जन को 2020 में लॉन्च किया गया था, उसको जी एन सी ए पी ने फोर स्टार रेटिंग दी थी, जिससे सबसे सुरक्षित गाड़ी के रूप में इसकी पहचान उभर कर आई थी और लोगों की पहली पसंद बन गई थी ये। श्रीवास्तव का मानना है कि टियागो का लिमिटेड वर्जन लोगों की पहली पसंद बनकर उभरेगा, बहुत ही शानदार वर्जन है और लोग इसको लेना पसंद करेंगे। तो इस तरह से tata motors ने टियागो का नया ये लिमिटेड वर्जन भी लॉन्च किया है और साथ में पूरे बाजार में नेक्सॉन ईवी ने 64 परसेंट का बाजार पे कब्जा कर लिया, इसकी भी जानकारी tata motors ने दी थी। तो इन न्यूज़ से ये समझ में आ रहा है कि tata motors अपने बिजनेस को कितने फास्ट तरीके से और एग्रेसिव तरीके से आगे बढ़ा रही है। यानी वो पैसेंजर व्हीकल का बिजनेस हो या दूसरे जो भी हैवी व्हीकल बिजनेस हो, दोनों तरफ में ध्यान दे रही है। आपको पता ही होगा पिछले दिनों उन्होंने कोरोना की वैक्सीन के लिए डिलीवरी के लिए जो बहुत सारे व्हीकल की जरूरत है उसके लिए भी उन्होंने डिज़ाइन किया है। कोरोना वैक्सीन को ले जाने के लिए उन्होंने रेफ्रिजरेटेड व्हीकल बनाए जिनकी बहुत ही ज़्यादा डिमांड हो सकती है। और tata motors जो भी मौका है उसको छोड़ना नहीं चाहती, जैसे ही कोई भी रिक्वायरमेंट आती है तुरंत उसके हिसाब से अपने व्हीकल को अपडेट कर लेते हैं और इसकी वजह से बाजार पे उनका कब्जा हो रहा है। और जैसा ही भी ये वातावरण लग रहा है, आने वाले समय में ऑटो इंडस्ट्रीज में tata motors सबसे आगे जा सकती है। कारोबार में जिस तरह से परफॉर्मेंस सुधार हो रही है, यह ऑटो इंडस्ट्री में सबसे आगे कंपनी जा सकती है। तो आप सोचो इसकी प्राइस क्या हो सकती है, जब इसको आप कंपेरिजन करो इसकी प्राइस को मारुति सुजुकी के साथ अगर कंपेरिजन करोगे तो आप भी देखोगे tata motors की प्राइस कहाँ तक जा सकती है। तो मेरा मानना है कि आपको इस लेवल पर बिल्कुल एंट्री कर लेनी चाहिए, क्योंकि बाज़ार में करीब फोर थाउजेंड पॉइंट का करेक्शन आ चुका है, उस वजह से यहाँ पे आपको एंट्री करनी चाहिए। प्राइस बहुत ही निचले लेवल पे आपको मिल रही है, क्योंकि आप एक बात देख लो, tata motors के अंदर बाइंग बहुत ज़्यादा मजबूत है, इसी वजह से प्राइस में बड़ी गिरावट नहीं हो रही है, लोग लेना पसंद करें। और अब रिजल्ट जिस तरह से दमदार आया है, सिक्सटी सेवन परसेंट की बढ़त हुई है रिजल्ट के अंदर, उससे एक बात साफ जाहिर हो रही है कि इसमें और बड़ी तेज़ी बनेगी। तो आपको भी जैसे ही मौका मिले इसमें खरीदारी कर लेनी चाहिए। लेकिन एक बात का ध्यान रखिए, समय समय पे प्रॉफिट बुक कर लीजिए अगर आपका नजरिया शॉर्ट टर्म या मिड टर्म का है तो। लेकिन अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट किया है तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अच्छे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करके आराम से बैठ जाइए। प्राइस कितनी भी नीचे जाए उससे कोई मतलब नहीं, आपका नजरिया लॉन्ग टर्म है। इसलिए अगर आप लॉन्ग टर्म के तौर पे अगर tata motors में स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो बिल्कुल आपको करना चाहिए और आपके पोर्टफोलियो में टाटा मोटर होना ही चाहिए। ये आपको आने वाले समय में बहुत ही शानदार प्रॉफिट देगा। ये एक बैंक की एफडी के तरीके आप इसमें रख सकते हैं। पाँच से सात साल, दस साल के बाद जब आप इसके प्राइस देखोगे तो जो बैंक से जो एफडी के दौरान आपको जो रिटर्न मिलता है उसका दस गुना आपको रिटर्न मिल सकता है। लेकिन फ्रेंड्स, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.